नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? मैं तृष्णा पर्वतिया, SVANIRBHAR प्राथमिक शाला से कक्षा छः विषय हिंदी की इस वीडियो में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, हमने हमारी पिछली वीडियो में पाठ दो अनूठे इंसान, जो एक प्रसंग वर्णन है, उसमें हमने सबसे पहले ऐसा था नेपोलियन, नेपोलियन के जीवन प्रसंग की घटना को देखा था और समझा था। उसके बाद हमने उसी पाठ में सामना करना चाहिए, बराबर। और हमने सच्चे दान में देखा था कि अपने देश में सब, अपने देश को, देश से सबको प्रेम होना चाहिए, बराबर। और अपने देश की आज़ादी और उसके सम्मान के लिए देशभक्त लोग अपना सर्वस्व भी देने के लिए तैयार हो जाते हैं, जिसमें हमने कौमुदी नाम की जो लड़की थी उसका सच्चा दान बराबर देखा था और उस कहानी यानी कि जीवन प्रसंग जो प्रसंग दिया गया था उसको अच्छे से समझा था, बराबर है बच्चों। और उसमें देखा था कि केरल की देशभक्त लड़की कौमुदी के सच्चे दान का जो कथा थी, प्रसंग था, वह भी हमने देखा था और समझा था और हमने हमारा यह पाठ पूर्ण किया था। बच्चों, आज हमारे इस वीडियो में हम हमारे स्वाध्याय और अभ्यास में जो प्रश्न दिए गए हैं उसके बारे में देखेंगे और चर्चा करेंगे। तो चलो बच्चों, अब हम हमारे अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हैं। बच्चों, अभ्यास में प्रश्न एक है, प्रश्नों के उत्तर दीजिए, जिसमें पहला प्रश्न है नेपोलियन और उसकी बहन के स्वभाव में क्या अंतर था। बच्चों, नेपोलियन और उसकी बहन के स्वभाव में क्या अंतर था? तो हमने देखा था कि नेपोलियन सच बोलने से डरता नहीं था, बराबर। उसने सच्चाई का सामना कर, करने का साहस था। अपने कारण हुई दूसरे की हानि वह सहन नहीं कर सकता था। और उसकी बहन का चरित्र उससे बिल्कुल विपरीत था। वह डरपोक थी और सच्चाई का सामना नहीं कर सकती थी। वह झूठ बोलकर सच्चाई से बच निकलने ही में अपनी भलाई समझती थी, बराबर है। दूसरा प्रश्न देखते हैं बच्चों। तो दूसरा प्रश्न है, आप नेपोलियन की जगह होते तो क्या करते? बच्चों, यह प्रश्न का उत्तर तो आप ही दे सकते हो कि आप नेपोलियन की जगह होते तो क्या करते, बराबर। तो यह प्रश्न का उत्तर आपको अपनी तरीके से लिखने की कोशिश करनी है। मैं अपने लेखन कार्य में इसका उत्तर रखूंगी, पर बच्चों आपको अपने हिसाब से यह प्रश्न का उत्तर लिखना है कि अगर आप नेपोलियन की जगह पर होते तो क्या करते, बराबर। वो जो, अ, लड़की के अमरूद गिर गए थे, खराब हो गए थे, तो उस समय आप क्या कर सकते थे अगर नेपोलियन की जगह पे होते तो। इस तरह से आप लिख सकते हैं कि नेपोलियन का धक्का लगने से अमरूद बेचने वाली लड़की के अमरूद कीचड़ में गिर कर खराब हो गए थे, बराबर। अब वह उन्हें बेच नहीं सकती थी।
नेपोलियन को लगा कि उसके कारण उस गरीब लड़की की हानि हुई, बराबर? उसकी हानि को पूरा करना उसने अपना फ़र्ज़ समझना। अगर नेपोलियन की जगह मैं होता तो मैं भी उसकी तरह इस गरीब लड़की का नुकसान न होने देता। बराबर है ना बच्चों? आप इस तरह से उत्तर बनाकर लिख सकते हो। तीसरा प्रश्न है, आप अपने जेब खर्च का उपयोग किस प्रकार करते हैं? तो बच्चों, यह भी आप ही अपने हिसाब से प्रश्न का उत्तर लिख सकते हो कि आप अपने जेब खर्च का उपयोग किस प्रकार करते हैं। बराबर, अगर आपको जेब खर्च के लिए पैसे मिलते हैं घर से तो आप उसका उपयोग किस तरह से करते हैं, वह आपको इस उत्तर में लिखना है। आगे है, बापू के बारे में आप क्या जानते हैं? बच्चों, जो कुछ भी आप बापू के बारे में यानी कि गांधी जी के बारे में आप जो कुछ भी जानते हो वह आपको अपने हिसाब से इस प्रश्न के उत्तर में लिखना होगा। बराबर है बच्चों? तो आप जो कुछ भी गांधी जी के बारे में जानते हो, उनका पूरा नाम, बराबर, फिर उनका उन, उन्हें लोग महात्मा गांधी के नाम से जानते हैं, फिर देश की आज़ादी के लिए, लिए उन्होंने अंग्रेजों से लंबी लड़ाई की, बराबर, वे अनेक बार जेल गए। इस तरह से आप जो कुछ भी गांधी जी के बारे में जानते हो वह सब कुछ आप इस प्रश्न के उत्तर में लिख सकते हो। बच्चों, पांचवा प्रश्न है, बापू धन क्यों इकट्ठा कर रहे थे? तो वह आप अच्छे से ही जानते हो कि उस समय देश में आज़ादी के लिए आंदोलन चल रहा था। बापू उसके नेता थे। आंदोलन के लिए धन की जरूरत पड़ती थी। बापू यह धन कहाँ से लाते? इसलिए वे सारे देश में घूम घूम कर सभाएँ करते और धन इकट्ठा करते थे। बच्चों, आगे प्रश्न है, प्रश्न छः, आपको कौमुदी का पात्र कैसा लगा और क्यों? तो हम लिख सकते हैं कि मुझे कौमुदी का पात्र बहुत प्रेरक लगा। बराबर है ना बच्चों? क्योंकि महिलाओं को गहनों के प्रति स्वाभाविक मोह होता है, फिर भी कौमुदी तो अभी बहुत छोटी सोलह साल की बालिका थी, उसके गहने बहुत कीमती थे, बराबर, फिर भी देश की आज़ादी के लिए उसने अपने गहनों का त्याग कर दिया। गांधी जी को अपने सभी गहने भेंट कर उसने साबित कर दिया कि देश प्रेम से बढ़कर कुछ भी नहीं है। इसलिए कौमुदी का पात्र हम सबके लिए बड़ा प्रेरणादायक है। सातवां प्रश्न है बच्चों, वह आपको खुद ही लिखना है, क्या आपने भी कभी अपने माता-पिता के सामने गलती स्वीकार की है? तो उस घटना को अपने शब्दों में बताइए। बच्चों, हम छोटे हैं और छोटे होने के कारण कई बार हम हमसे जाने अनजाने गलती हो जाती है, बराबर है ना? तो इसमें आपको ये प्रश्न के उत्तर में आपको बताना है कि अगर आपने कभी गलती की है तो वह गलती अपने माता-पिता के सामने वह गलती आपने स्वीकार की है? अगर की है तो उस घटना को अपने शब्दों में बताइए। तो आपको उस घटना को अपने शब्द में लिखना है।
बच्चों, आगे प्रश्न है, प्रश्न दो, उदाहरण के अनुसार संयुक्त वर्ण से बने दो दो शब्द लिखिए। बच्चों, पहला है द प्लस ध, द यानी उस पे से शब्द बनता है शुद्ध, और हम लिख सकते हैं दूसरे शब्द बनाकर बुद्ध, बराबर क्रुद्ध। दूसरा है त प्लस त त यानी उस पे से शब्द है वित्त, और हम उस पे से बना सकते हैं कुत्ता, छत्ता। फिर है द प्लस म, बराबर द प्लस म यानी म, उस पे से पद्म, छंद, सम। द प्लस व यानी द्व, उस पे से विद्वान, द्वार, द्वेष। ह प्लस म, हम, उस पर से ब्रह्म, ब्राह्मण, बराबर ब्रह्मांड, इस तरह के शब्द बनाकर लिख सकते हैं बच्चों। आगे प्रश्न तीन है हमारा, निम्नलिखित विषय पर चर्चा कीजिए। प्रश्न तीन, निम्नलिखित विषय पर चर्चा कीजिए। बच्चों, अभी हम हमारी पाठशाला में एक साथ नहीं हैं, इस वजह से ये तीन प्रश्न की चर्चा अभी हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन आशा रखती हूँ कि जल्द ही हमें यह मौका मिलेगा और हम सब इकट्ठे फिर से एक बार हमारी पाठशाला में इकट्ठे होंगे, तब इस तरह के प्रश्नों की हम हमारे पाठशाला में, हमारे वर्ग में चर्चा करेंगे। ठीक है बच्चों, तो हम आगे बढ़ते हैं और प्रश्न चार जो है, नीचे संज्ञा से बच बनने वाले विशेषण शब्द दिए गए हैं, उनका वाक्य में प्रयोग करके लिखिए। बच्चों, यहाँ है धर्म और उसका विशेषण शब्द है धार्मिक, बराबर। तो आपको धार्मिक जो शब्द है उसका वाक्य बनाना है। आप अपने हिसाब से भी वाक्य बनाकर लिख सकते हो। जैसे आप लिख सकते हो, मेरे दादाजी बड़े धार्मिक व्यक्ति है। फिर रंग पे से है रंगीन, बराबर, मुझे रंगीन कपड़े बहुत पसंद है। लोभ पर से है विशेषण उसका लोभी, लोभी आदमी से हमेशा दूर रहना चाहिए, इस तरह का वाक्य बना सकते हो। भारत पे से भारतीय, तो भारतीय लोग बड़े प्रिय होते हैं। चमक पर से है चमकीला, तो आप लिख सकते हो कि सोना बहुत चमकीला होता है। शक्ति पर से है शक्तिमान, बराबर, वह सभी काम करने में शक्तिमान है, इस तरह से भी वाक्य बनाकर लिख सकते हो। गुण पर से है गुणवती, तो मेरी मित्र बहुत ही गुणवती बालिका है। बल पे से बलवान, बराबर, गुणवती है उसके लिए आप लिख सकते हो, किसी का नाम भी लिख सकते हो।
जैसे रेखा बहुत गुणवती बालिका है, बल पे से बलवान विशेषण तो भीम बहुत बलवान थे। दया पर से उसका विशेषण शब्द दिया गया है दयावान, मेरे माता पिता बहुत ही दयावान हैं। दर्शन पे से उसका विशेषण शब्द दिया है दर्शनीय, बराबर, भारत में कई दर्शनीय स्थान है। तो इस तरह से आप वाक्य बनाकर बच्चों लिख सकते हो। आगे देखते हैं, हमारा प्रश्न पाँच है, बराबर, उदाहरण के अनुसार लिंग परिवर्तन कीजिए। बच्चों उदाहरण दिया गया है पुत्र, तो उसका लिंग परिवर्तन करना है हमें, बराबर, तो क्या हो जाएगा पुत्री। मेंढक का मेंढकी, तरुण तो क्या हो जाएगा तरुणी, कुमार कुमारी, कुमार पे से हो जाएगा कुमारी, देव का लिंग परिवर्तन होगा देवी, हिरन का हिरनी। वैसे ही यहाँ दिया है सांप, तो उसका लिंग परिवर्तन होगा बच्चों सापिन, कुम्हार का कुम्हारिन, नाग का हो जाएगा नागिन, बाघ का होगा बाघिन, धोबी का धोबिन, ग्वाला का ग्वालिन, बराबर। वापस दूसरा उदाहरण देखते हैं, मोर का लिंग परिवर्तन होता है बच्चों मोरनी, शेर शेरनी, जादूगर जादूगरनी, मास्टर मास्टरनी, डॉक्टर डॉक्टरनी और ऊंट का हो जाएगा ऊँटनी। बराबर है बच्चों। तो आज हम यहाँ तक ही देखेंगे। हमने अभी जो प्रश्न के उत्तर देखे उसका लेखन कार्य मैं अपने ग्रुप में रखूँगी, आपको अच्छे से अपनी नोट में उसको लिखना है और तैयार भी करना है। अब हम हमारी अगली वीडियो में मिलेंगे, तो आना बच्चों।